सबसे पहले बेसिक समझ लेते हैं, यानी कि इस Winding को हम लोग को करने के लिए क्या चीज़ें चाहिए होंगी। जैसे कि कोई चीज़ बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स होते हैं, वैसे ही यहाँ पे आपको क्या चीज़ सीखनी। सबसे पहले ये इस तरीके की कुछ 3-Phase Alternator दिखता है, यानी कि अगर मैं, अ, 3-Phase Alternator को एक डायग्राम के रूप में बनाऊं, ठीक है, टू डी शेप में बनाऊं तो कुछ इस तरीके की दिखेगी, ठीक। अब क्या करना है, इस पे अगर Winding करके दिखाऊंगा तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, हम लोग एक कैंची लेते हैं और इस तरीके की लेते हैं कि हम लोग इसको यहाँ से कट कर देते हैं, यहाँ से कट कर देते हैं और ये पूरी जो बेल्ट है, ये जो सरकमफ्रेंस दिख रहा है ना, ये बिल्कुल इस तरीके की बेल्ट की तरह मानो, इसको हम लोग ओपन कर देते हैं। तो अगर इसे ओपन करोगे तो ये कुछ इस तरीके से अरेंज हो जाएगी, ठीक है। ये कुछ अगर मैं यहाँ से कट करके इसे ओपन कर दूंगा तो ये कुछ इस तरीके से स्लॉट्स अरेंज हो जाएंगे लीनियर लाइन में, यानी कि एक लाइन में अरेंज हो जाएंगे ये, ठीक है। तो सबसे पहला बेसिक की बात कर रहे हैं, यानी कि Winding अगर तुम्हें सीखनी है तो सबसे पहले अगर बेसिक की बात करें तो वहां पे हमने मशीन को बीच में से कट कर लेना है सरकमफ्रेंस को, और उसके जितने भी स्लॉट्स हैं उन्हें क्या हो रहा है, एक लीनियर लाइन में अरेंज कर देना है, ठीक है। इसके ऊपर समझना बहुत आसान है, यहाँ से हम लोग सीखेंगे कैसे हमें सिंगल लेयर सॉरी, अ, कैसे हमें 3-Phase Winding करनी है, ठीक है ना। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है कि लेयर क्या होती है। तो देखो सिंगल लेयर होती है Winding, मैंने आपको पुराने लेक्चर में बताया था, एक होती है single layer winding, ठीक है, और एक होती है डबल layer winding. अब इसको समझते हैं ये क्या मतलब होता है, बेसिक समझा दे रहा हूँ। तो सिंगल लेयर का क्या मतलब हुआ कि अगर जैसे ये हमने यहाँ से अगर इसे कट कर दिया तो ये मैंने इस पर्टिकुलर स्लॉट्स को इस तरीके से अरेंज कर दिया एक लीनियर लाइन में। देखो ये सारे क्या है, एक लीनियर लाइन में मैंने इन्हें अरेंज कर दिया, ठीक है, जो कि एक्चुअल में सरकमफ्रेंस यानी कि सर्कुलर फॉर्म में अरेंज थे, एक सर्किल के रूप में अरेंज थे, ठीक। तो अब सिंगल लेयर का क्या मतलब हुआ कि अगर एक स्लॉट की बात करी जाए, अगर मान लेते हैं इस तरीके से स्लॉट्स है, मैं इनको मैग्नीफाइंग कर दे रहा हूँ, तो एक स्लॉट के अंदर एक कंडक्टर रखा होगा, this is the one conductor, one conductor, one conductor. तो अगर एक स्लॉट के अंदर एक कंडक्टर तुमने रखा हुआ है तो this one is the single layer winding, ठीक है। Now double layer का क्या मतलब हुआ, सेम स्लॉट के अंदर अगर मैं दो कंडक्टर डाल देता हूं, ठीक है, तो ये हो जाएगी तुम्हारी डबल layer winding. देखो ये हो गया double layer, this one is also double layer and this one is double layer, ठीक है। तो बेसिक समझ में आ गया होगा। तो सिंगल लेयर का मतलब क्या हुआ, एक स्लॉट के अंदर अगर एक कंडक्टर रखा तो सिंगल लेयर हो गया, एक स्लॉट के अंदर अगर डबल दो कंडक्टर रखें तो this one is the double layer winding, ठीक है। तो टू कंडक्टर पर स्लॉट, तो सिंगल लेयर का मतलब क्या हुआ, one conductor, one conductor पर स्लॉट, ठीक है, ये है सिंगल लेयर आपका। और डबल कंडक्टर का मतलब two conductor पर स्लॉट, टू कंडक्टर पर स्लॉट, ठीक है। इस तरीके की Winding जो होती है डबल layer winding होती है, ठीक है। तो ये जनरली आपके सिलेबस का पार्ट नहीं होती है, इसीलिए मैं इस लेक्चर के अंदर डबल लेयर पे मैं बहुत ज्यादा फोकस नहीं करूंगा। हमारा पूरा का पूरा फोकस होगा single layer winding हमें कैसे परफॉर्म करनी है Synchronous Machine की, या ठीक है। तो ये हम लोग इस लेक्चर के अंदर सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपके सामने, आपको क्या करना है, 3-Phase Alternator है, सिंगल लेयर की उस पर Winding करनी है, टू पोल्स की मशीन्स है, टू पोल की मशीन है और बारह स्लॉट है उसके अंदर, ठीक है, ट्वेल्व स्लॉट का Alternator है। तो हमें पता क्या करना है, एक तो Winding diagram को पता लगाना है, और क्या पता लगाना है, हमें एक फेज स्प्रेड पता करना है, फेज स्प्रेड।
फेज स्प्रेड को पता करना है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हमें पता लगानी है। तो 3-Phase Alternator, नाउ इसका क्या मतलब हुआ कि आपके पास अब यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखो अब ठीक हमें क्या करना है, 12 स्लॉट का एक Alternator बनाना होगा। नाउ अगर 12 स्लॉट का एक Alternator मैं डिजाइन करूं तो कुछ इस तरीके का सर्कुलर बनेगा, यहाँ पे स्लॉट्स होंगे इस तरीके से। और मैंने अभी पीछे बताया था हमें क्या करना है, इसको बीच में से कट कर देना है और क्या करना है, लीनियरली अरेंज कर देना है। तो कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट हो जाएगा, ठीक है। ये अभी हमने पीछे सीखा था, जस्ट उसी को मैंने यहाँ करा है। अब देखो करा क्या है, हमने लिया क्या है, हमने 12 स्लॉट लिए हैं, देखो 12 स्लॉट्स ले लिए हैं, 12 स्लॉट का Alternator था, ठीक है। और इसके अंदर हमें Winding करनी है। नाउ single layer winding है, जैसा कि क्वेश्चन में लिखा हुआ है the single layer winding. तो यहाँ पे कंडक्टर कितने आ जाएंगे, तो हर स्लॉट में एक कंडक्टर आएगा, उसको पुट कर देते हैं, ठीक है। तो हर स्लॉट में एक कंडक्टर को पुट कर देते हैं इस तरीके से, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, तो यानी कि 12 कंडक्टर्स हो गए 12 स्लॉट के अंदर, single layer winding है। नाउ अब इनके कनेक्शन करने हैं, तो कनेक्शन के लिए थोड़ी सी हमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, ये सारी चीज़ें आप जानते हो। सबसे पहले कैलकुलेशन की अगर स्टार्ट की जाए, ठीक है, तो हमारे पास कंडक्टर स्लॉट्स कितने हैं, हमारे पास टोटल जो स्लॉट्स हैं, टोटल स्लॉट्स, टोटल स्लॉट्स वो कितने हैं, 12 हैं। अगर हम पोल पिच की बात करी जाए, पोल पिच, पोल पिच का क्या मतलब होता है, पोल पिच का मतलब होता है कितने स्लॉट्स पर पोल। तो स्लॉट्स कितने हैं, 12 डिवाइड बाई पोल कितने, 2 पोल्स हैं, तो एक पोल के अंडर में कितने आ जाएंगे, 6 आ जाएंगे, यानी कि नॉर्थ के अंदर कितने होंगे, 6 होंगे एक बार में, 6 स्लॉट्स होंगे, और उसी समय साउथ के अंडर में भी 6 स्लॉट्स होंगे, 6 स्लॉट्स साउथ के अंडर में होंगे, ठीक है। तो ये हो गया पोल पिच, ठीक है, ये चीज़ निकाल ली हमने। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है अल्फा, यानी कि स्लॉट एंगल। तो स्लॉट एंगल देखो 360 डिग्री, पूरा जो सरकमफ्रेंस है यानी कि पूरा जो है ये 360 डिग्री का होता है, 360 डिग्री। और यहाँ पे कितने स्लॉट्स हैं, 12 स्लॉट्स हैं, यानी कि 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके 12, तो 360 डिग्री 12 स्लॉट्स में बटा हुआ है। तो यहाँ से निकालो तो एक एंगल, एक स्लॉट का कितना एंगल हुआ, 12 थ्री ज़ा, यानी कि 30 डिग्री, यानी कि एक स्लॉट का एंगल हो गया 30 डिग्री। ये क्या हो गया, ये हो गया तुम्हारा अल्फा मैकेनिकल, मैकेनिकल एंगल हो गया। अब क्योंकि पोल्स कितने 2 हैं, यानी नंबर ऑफ पोल्स 2 हैं, तो ऐसे केस में हम जानते हैं अल्फा इलेक्ट्रिकल जो होता है वो इक्वल होता है अल्फा मैकेनिकल के, और ये कितना हो गया 30 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ से ये भी चीज़ क्लियर हो गई, यानी कि एंगल निकल के आ गया, पोल पिच निकाल ली 6। पोल पिच 6 का क्या मतलब हुआ उसको देख लेते हैं। पोल पिच 6 का मतलब हुआ कि 6 6 पोल्स में डिवाइडेड है, यानी कि अगर मैं, आ, पोल्स बनाना चाहूँ, ठीक है, तो 1 से लेकर 6 तक नॉर्थ पोल होगा, ये नॉर्थ पोल के अंडर में होंगे, और इसी तरीके से 7 से लेकर 12 तक ये पूरे क्या होंगे, साउथ पोल के अंडर में होंगे, ठीक है। तो ये हो गया पोल पिच का मतलब। पोल पिच जो आपने पढ़ी होगी, मैंने ऑलरेडी लेक्चर्स पे ले रखा है। तो पोल पिच का मतलब क्या हुआ कि कितने पोल्स के अंडर कितने स्लॉट्स हैं, एक पोल के अंदर कितने स्लॉट हैं, ठीक है। तो 6 6 निकल के आया, 2 पोल्स हैं, तो कुछ इस तरीके का डायग्राम डेवलप हो गया। नाउ आगे चलते हैं।
और क्या चीज़ कैलकुलेट करनी पड़ेगी, अब मुझे चाहिए Winding की स्टार्ट करनी। अब देखो Winding कौन सी, 3-Phase Alternator है, तो 3-Phase Winding करनी है, ठीक है। अगर 3-Phase Winding की बात करी जाए, हमें कौन सी करनी है, 3-Phase Winding। 3-Phase Winding करनी है तो 3-Phase Winding का मतलब मुझे क्या करना होगा, आर वाई और बी, ठीक है, आर वाई बी चाहिए होंगे। नाउ अब हमें स्टार्ट करना है। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट चीज निकालनी जरूरी है जो कि है एम, यानी कि स्लॉट्स पर पोल पर फेज, यानी कि जैसे कि फॉर एग्जांपल एक पोल के अंदर 6 स्लॉट हैं, तो भाई कितने स्लॉट एक फेज के हैं, ठीक है। ये जैसे मैंने बताया था एम क्या होता है, स्लॉट्स पर पोल पर फेज, यानी कि एम क्या होता है बता देता हूँ, ये हमने पुराने लेक्चर्स में डिस्कस किया हुआ है। एम होता है तुम्हारा स्लॉट्स पर पोल पर फेज, यानी कि एक पोल के अंडर में एक फेज के कितने स्लॉट हैं, ठीक है। तो, तो इसका निकालने का तरीका क्या होता है, टोटल स्लॉट्स कितने 12, फेज कितने 3 और पोल्स कितने 2। तो यहाँ से सॉल्व कर लो, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री टू ज़ा सिक्स, यानी कि 2 स्लॉट्स। तो इसका क्या मतलब हुआ, एम की वैल्यू कितनी निकल के आ गई आपकी, एम की वैल्यू निकल के आ गई 2, यानी कि एक पोल के अंडर एक फेज के 2 स्लॉट होंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, यानी कि नॉर्थ के अंदर 2 रेड के होंगे, 2 येलो के होंगे और 2 ब्लू के होंगे, यही तो मतलब हुआ एम का। तो सबसे पहले हम यहाँ बना लेते हैं, तो मान लेते हैं ये तुम्हारा रेड के हो गए, इसको मैं कलर भी मेंशन कर देता हूँ, दिस वन इज रेड, तो एक हो गया आर वन का स्लॉट हो गया, एक आर टू, यानी कि 2 कंडक्टर, ठीक है, 2 कंडक्टर के दो एक सेम फेज के, आर फेज के, रेड फेज के 2 स्लॉट हो गए। तो यहाँ पे 2 कंडक्टर हैं, एक आर वन कंडक्टर हो गया, एक आर टू हो गया। नाउ आपको पता होगा, ये चीज़ ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि जब भी हम कॉइलिंग करते हैं तो कुछ इस तरीके की कॉइलिंग की जाती है, यानी कि ये होती है कॉइल साइड 1 होती है और ये होती है कॉइल साइड 2, ठीक है। ये ऑलरेडी हम लोग पुराने लेक्चर में देखे हुए हैं। तो अगर, अगर हम बात करें, देखो यहाँ पे इस क्वेश्चन में ये कोई भी जानकारी आपको नहीं दी गई है कि पोल पिच कितनी, सॉरी जो तुम्हारी कॉइल स्पैन रखना है वो कितना रखना है, यानी कि शॉर्ट पिच Winding है, फुल पिच है, ओवर पिच है। अगर कभी भी आपको इस तरीके की कोई भी जानकारी नहीं दे रखी तो आप क्या लेंगे, फुल पिच लेंगे। तो फुल पिच का क्या मतलब हो गया, फुल पिच का मतलब हो गया कि कॉइल साइड 1 और कॉइल साइड 2 इनके बीच में कितना एंगल है, 180 डिग्री का डिफरेंस है, इलेक्ट्रिकल 180 डिग्री, ठीक है। कॉइल साइड 1 पे अगर मान लेते हैं आर वन कंडक्टर रखा है तो आर वन डैश, यानी कि आर वन डैश कहाँ रखोगे तुम, कॉइल साइड 2 का जो कंडक्टर होगा आर वन डैश वो कहाँ रखा जाएगा, 180 डिग्री के डिफरेंस पे रखा जाएगा, ठीक है। तो यानी कि हमने क्या करा है, हमने इस तरीके से यहाँ पे बनाया हुआ है। आई होप इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो देखो यानी कि यहाँ पे अगर मैंने आर वन रखा है स्लॉट 1 में, ठीक है, तो इसकी जो कॉइल साइड होगी इस तरीके से जो जाएगी वो कहाँ रखी जाएगी, आर वन डैश जिसे कहूंगा वो रखी जाएगी 180 डिग्री। अब 180 degree space, electrical space apart कितना हुआ, तो 180 डिग्री कितने स्लॉट्स में, तो एक स्लॉट का एंगल अभी मैंने पीछे निकाला था, यहाँ पे आपको याद होगा एक स्लॉट का एंगल निकल के आया था 30 डिग्री, ठीक है, 30 डिग्री निकल के आया था। तो यहाँ से हम क्लियरली मेंशन निकाल सकते हैं। तो एक 180 डिग्री का मतलब कितने स्लॉट हो गया, तो एक स्लॉट का मतलब हो गया 30 डिग्री, 180 का मतलब हो गया 180 डिवाइड बाई 30, ठीक है, सिक्स थ्री एटीन, यानी कि 6 स्लॉट्स।
ठीक है, तो सिक्स स्लॉट यानी कि अगर आर वन तुमने फर्स्ट स्लॉट में रखा है तो आर वन डैश यानी कि उसकी दूसरी कॉइल साइड कहां पे रखेगी, one plus six equal to seven. याद होगा आपको, इसी तरीके से हम लोग निकालते थे DC Machine में, आ, आ, लैप और वेव Winding जब करते थे तो वहां पे बैक पिच, ठीक है, Y B, Y front pitch, ये सब निकालते थे। बिल्कुल कुछ इसी तरीके की Winding यहाँ पे होगी, ठीक है। तो इसलिए हमने वन निकाला, यानी कि अगर आर वन हमने फर्स्ट स्लॉट में रखा है तो आर वन डैश यानी कि जो दूसरी उसकी कॉइल साइड है वो कहाँ रखोगे, वो रखोगे तुम छह स्लॉट के बाद। क्यों छह स्लॉट के बाद? क्योंकि छह स्लॉट जो है एक सौ अस्सी डिग्री का फेज डिफरेंस रख रहे हैं और हम लोग बात कर रहे हैं फुल पिच की, फुल पिच, ठीक है। अच्छा, यहीं पे अगर क्वेश्चन में दे रखा होता कि आपकी कितनी है, वन फिफ्टी डिग्री है, यानी कि शॉर्ट पिच है। अगर आपको ये दे रखा होता है शॉर्ट पिच है और कितना शॉर्ट पिच है, शॉर्ट पिच बाई थर्टी डिग्री, अगर थर्टी डिग्री का शॉर्ट पिच दे रखा होता तब कितने में करते, तो वन फिफ्टी का निकल के आता शॉर्ट पिच, यानी कि तब दोनों कॉइल साइड जो है वो कितने होती, आर वन और आर वन डैश जो है वो कितने डिफरेंस पे होता, वन फिफ्टी डिग्री पे होता। और वन फिफ्टी का मतलब कितना होगा, वन फिफ्टी डिवाइड बाई थर्टी यानी कि फाइव। तो यानी कि अब जो इनके बीच का गैप होता आर वन और आर वन डैश का, वो कितना होता, फाइव स्लॉट्स का होता। तो उस केस में क्या होता, अगर आर वन उस केस में अगर इस पर्टिकुलर केस की बात की जाए जब हम लोग शॉर्ट पिच Winding करते 150 डिग्री की 30 डिग्री शॉर्ट, तो आर वन अगर तुमने वन में रखा होता तो आर वन डैश कहाँ रखोगे, one plus five equal to six में रखते। लेकिन क्योंकि ये फुल पिच है तो फुल पिच का मतलब 180, तो one plus six equal to seven, ठीक है। ये मैंने ये वाला जो पूरा केस दिया है, ये मैंने एक साइड में एक शॉर्ट पिच का केस बता दिया, ये पूरा यहाँ से इससे कोई मतलब नहीं है। ये एक एग्जाम्पल आपको समझा दिया कि अगर कभी भविष्य में शॉर्ट पिच की अगर Winding आपको देखने को मिलेगी तो वहां क्या करना होगा, ठीक है। तो बस सिंपली आपको इसी तरीके से करना है। तो वन एटी निकल के आया, यानी कि अगर आर वन यहाँ पे है, आर टू यहाँ पर है, ठीक है, तो आर वन डैश कहाँ होगा उसको बना लेते हैं। तो आर वन डैश तुम्हारा one plus six equal to seven, यानी कि ये होगा तुम्हारा आर वन डैश, और उसके बाद आएगा आर टू डैश। जैसे ये आर वन डैश है वैसे ही ये जो होगा वो आर टू डैश होगा, ठीक। अब देखो Winding कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं यहाँ से, ये वाला कंडक्टर लेंगे आर वन, ये कंडक्टर आर वन डैश से जुड़ा होगा, ये रहा, ठीक है, ये सप्लाई आ रही है आर वन में गई, उसके बाद ये इस तरीके से कॉइल गई, ये आर टू में गई, और आर टू से जाने के बाद ये जो है आर टू डैश में गई, एंड दिस वन इज, ये जो निकल के आया this one is R phase, ठीक है, ये एक फेज की Winding हो गई, ठीक है। नाउ अब बात करते हैं वाई और बी की, यानी कि हम लोग जानते हैं अगर हम लोग बैलेंस सप्लाई की बात करते हैं तो अगर हम लोग बैलेंस्ड 3-Phase सप्लाई की बात करते हैं, बैलेंस्ड 3-Phase सप्लाई, तो उसकी आपको कंडीशन याद होगी, मैंने बताया था क्या कंडीशन होती है इसकी। अगर ये हमारा आर है तो इससे 120 डिग्री स्पेस इलेक्ट्रिकली अपार्ट कितना होता था, 120 आर वाई होता था, और इससे 120 डिग्री डिफरेंस पे लैग पे होता था बी, और ये 120 डिग्री मैंने बताया था तुम्हें कौन सा होता था, इलेक्ट्रिकल एंगल होता था, ये इलेक्ट्रिकल एंगल, ठीक है। नाउ अगर बात कर लें यहाँ पे इस पर्टिकुलर केस में, तो आर वन हमने किया हुआ है, आपने आर वन किया है, आर वन के बाद जो वाई आएगा उसके बीच में कितना डिफरेंस होना चाहिए भैया, 120 डिग्री का डिफरेंस होना चाहिए। आर के बाद जब वाई आएगा तो 120 डिग्री का क्या मतलब हो गया, 120 डिग्री का मतलब हो गया 120 degree divide by 30 equal to 4 slot.
समझ में आ रहा है? तो देखो स्लॉट एंगल का कितना अहम रोल है, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो स्लॉट एंगल यानी कि अगर तुम्हें ये 3 phase Winding करनी है तो दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट, एक है स्लॉट एंगल और एक है एम, यानी स्लॉट पर पोल पर फेस, ठीक है। ये दो चीजों को निकालना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे स्लॉट एंगल कितना निकल के आ गया, 4 निकल के आ गया, सॉरी स्लॉट कितना निकल के आया, 4 स्लॉट निकल के आया, यानी कि आर और वाई के बीच में जो स्लॉट का डिफरेंस है वो कितना है, 4 स्लॉट का है, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो देखो अगर आर वन तुमने किया था 1 पे, तो वाई वन जो करोगे वो कितने करोगे, वो one plus four equal to कहाँ करोगे, 5 पे करोगे। क्लियर हो गया यहाँ पे। और ये 5 पे करोगे, आर टू तुमने किया था 2 पे, तो वाई टू कहाँ करोगे, वाई टू तुम करोगे two plus four equal to six पे, तो यानी कि पाँचवें स्लॉट में करोगे, फिफ्थ स्लॉट में, और सिक्स स्लॉट में वाई को लगा दो। तो जल्दी से आ जाते हैं यहाँ पे वापस से। तो हमने अब क्या करना है, वाई को ले लेते हैं, वाई को हम लोग येलो से दिखाएँगे, ठीक है। तो एक तो पाँचवें स्लॉट में आपने अभी देखा था, एक तो फिफ्थ स्लॉट में आ जाएगा वाई वन, यहाँ पे आ गया वाई वन फेज और this one is the Y two, ठीक है। बात समझ में आ गई, वाई वन वाई टू आ गया। नाउ सिंपली अब इनकी जो ये तो एक कॉइल साइड हो गई वाई वन वाई टू की, ठीक है, positive coil side negative coil side भी तो होगी ना, वाई वन डैश और वाई टू डैश, वो कहाँ होगी, तो सिक्स प्लस, यानी कि अब हमें क्या करना है, हमने ये देखा कि हमारे पास जो कॉइल साइड निकल के आई वाई वन जो है वो हमने करा है, वाई वन किसमें करा है, 5 और 6, ठीक है। तो वाई वन आपने करा, वाई वन करा आपने फिफ्थ में और वाई टू करा आपने सिक्स्थ में। तो अब 180 डिग्री का इनके बीच में भी, यानी कि अब मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे अगर ये वाई वन है तो ये हो गया वाई वन डैश, और इनके बीच में कितना 180 डिग्री सेम रखना है, फुल पिच रखनी है, तो 180 डिग्री मतलब 6 स्लॉट्स, तो y plus six equal to कितना हो गया, छः पाँच ग्यारह आ गया, इलेवन स्लॉट आ गया निकल के, ठीक है। और इसी तरीके से six plus six equal to कौन सा आ गया, ट्वेल्थ स्लॉट आ गया निकल के, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो 6 प्लस 6 जोड़ोगे तो कितना आ गया, ट्वेल्थ स्लॉट आ गया, यानी कि इलेवंथ और ट्वेल्थ स्लॉट में जाके ये Winding एंड अप होगी। नाउ इसको कर लेते हैं जल्दी से। तो हमने क्या करा है, इसको बना लेते हैं, this one is Y one Y two, तो इलेवन स्लॉट में वाई वन डैश आएगा और ट्वेल्थ स्लॉट में वाई टू डैश, ठीक है। तो यानी कि अगर Winding की बात करी जाए तो ये कंडक्टर यहाँ से चलेगा, ये, ये जाएगा वाई वन डैश में, देन ये यहाँ से निकल के वाई टू में जाएगा, देन इसको कनेक्ट करेगा Y two dash and this Y two dash से हम लोग बाहर निकाल लेंगे, this one is Y phase, ठीक है। ये चीज समझ में आ रही होगी, बिल्कुल बहुत इजीली समझ में आ रही होगी। आई होप इसमें किसी भी तरीके का डाउट नहीं होना चाहिए, मैंने किसी भी तरीके का डाउट नहीं छोड़ा है, हर चीज आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर करके समझा रहा हूँ, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं, अब यहाँ तक हो गया वाई की बात, अब हम लोग करते हैं बी की बात, यानी कि ब्लू फेज की। तो बी फेज की बात कर लेते हैं। बी फेज, बी फेज क्या होगा आपका, बी जो होगा वो क्या होगा, वाई से बी, वाई से क्या करेगा 120 डिग्री के, इसके बीच में कितना डिफरेंस होगा, 120 डिग्री का डिफरेंस होगा। यानी कि अगर वाई वन जो है तुमने किस पे किया था, वाई वन आपने किया था फिफ्थ स्लॉट में, ठीक है। तो जो बी वन होगा वो कितना होगा, वो इससे कितना होगा, 120 डिग्री के डिफरेंस पे। 120 का मतलब हम लोग जानते हैं क्या होता है, 120 का मतलब, 120 का मतलब होता है 120 डिवाइड बाई 30, यानी कि 4 स्लॉट का डिफरेंस।
तो फाइव प्लस, तो बी वन कहाँ होगा, फाइव प्लस फोर, यानी कि नाइन्थ स्लॉट में, ठीक है। इसी तरीके से बी वन होगा। इसी तरीके से वाई टू है, वो कौन से स्लॉट में, वो है सिक्स स्लॉट में, तो इससे वन ट्वेंटी डिग्री इस, जो डिफरेंस पे होगा बी टू, वो कितना होगा, six plus six slot plus four, यानी कि टेंथ स्लॉट में। तो टेंथ और नाइन्थ स्लॉट जो होंगे ये बी के हो जाएंगे, पॉजिटिव बी के, ठीक है। उसको बना लेते हैं। ओके, तो यहां से शुरू करते हैं। तो नाइन्थ स्लॉट से हम लोग का ये हो गया तुम्हारा बी वन, ठीक है। तो this one is B one and this one is B two, ठीक है। तो यहाँ से ये WINDING समझ में आ गई, तो ये यहाँ से स्टार्ट होगी ये WINDING, ठीक है, ये WINDING जाएगी। अब देखो ये जाएगी कहाँ पे, यानी कि ये तो एक कॉइल साइड हो गई, ये अभी हमने जो निकाला ये हमने पॉजिटिव कॉइल साइड निकाल ली। नाउ इनकी एक, एक और कॉइल साइड भी तो होगी, यानी कि बी डैश होगी, वो कहाँ होगी, तो उसको देख लेते हैं। तो भाई सीधी सी बात है, अगर बी वन तुम्हारा नाइन्थ स्लॉट में है, बी वन आपका नाइन्थ स्लॉट में है, तो 180 डिग्री स्पेस अपार्ट रखना है। 180 डिग्री का मतलब सिक्स स्लॉट्स, सिक्स स्लॉट्स का डिफरेंस होना चाहिए। तो नाइन में सिक्स अगर जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा नाइन स्लॉट के बाद। तो देखो मशीन जो है वो बारह स्लॉट की है, यानी कि, और मैंने बताया था कि मशीन को हमने क्या करा है, बारह के बाद एंड नहीं है, बारह के बाद हमें वापस से यहाँ से शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये क्या है एक सर्कुलर में अरेंज है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो बारह के बाद क्या होगा, ये सर्कुलर में क्योंकि अरेंज है तो ये घूम के आएंगे, तो बारह के बाद छह जोड़ो तो एक दो तीन चार पाँच छह, यानी कि तीसरे में आएंगे। और इसी तरीके से बी टू को जोड़ोगे तो एक दो तीन चार पाँच छह, यानी कि चौथे स्लॉट में जोड़ेंगे, ठीक है। तो फुल पिच के लिए क्या होगा, यहाँ पे इसको बना लेते हैं, यानी कि ये बी वन जो जाएगा वो थर्ड स्लॉट में जाएगा, और थर्ड स्लॉट में इस तरीके से बना देते हैं, ये आ गया थर्ड स्लॉट में, ये आ गया तुम्हारा नाइन्थ स्लॉट से नाइन्थ, ठीक है। और ये जैसे हम लोग याद करो dc machine में ऐसी तो करते थे, आपको याद होगा। उसके बाद ये घूम के जाएगा आपका वापस से, ये जाएगा तुम्हारा टेंथ स्लॉट के लिए, ये रहा टेंथ स्लॉट वाला, ये आया आपका कहाँ से आया, थर्ड स्लॉट से आया है। और टेंथ स्लॉट वाला जब कहाँ जाएगा, ये जाएगा तुम्हारा फोर्थ स्लॉट में, और फोर्थ स्लॉट में ये इस तरीके से एंटर करेगा। दिस वन इज द, ये कहाँ से आ रहा है, ये आएगा टेंथ से, और ये जो फोर्थ स्लॉट में एंटर करेगा, यहाँ पे आपकी कॉइल जो होगी वो एंड अप होके ये तुम्हें दे देगी आर वाई बी फेज। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके की जो आपका अरेंजमेंट निकल के आया, तो आई होप ये समझ में आ गई होगी। ये होगी तुम्हारी single layer winding हो गई होगी। नाउ इसमें मैंने कोई भी तरीके का आपको डाउट नहीं छोड़ा है, किसी भी तरीके का डाउट आपको इस केस में तो नहीं होना चाहिए मेरी तरफ से, क्योंकि मैंने सारी चीजें लगभग लगभग कवर कर दी हैं कि ठीक है। तो ये चीज समझ में आ गई होगी। ओके, आगे चलते हैं। अब यहाँ पे अब एक चीज और रह गई, फेज स्प्रेड निकालना, ठीक है। फेज स्प्रेड को और निकाल लेते हैं, फिर हमारा ये फाइनल क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। तो phase spread, phase spread, phase spread कितना होता है? फेज स्प्रेड होता है तुम्हारा कितने स्लॉट्स सॉरी कितने स्लॉट्स एक फेज के एक पोल के अंडर में है। तो देखो यहाँ से देख के भी डायरेक्ट बता सकते हो, दो स्लॉट्स हैं। देखो देखो नॉर्थ के अंडर में दो रेड के हैं, दो वाई के हैं, दो बी के हैं, तो यानी कि एक फेज का कितने स्लॉट है नॉर्थ पोल के अंडर में, दो स्लॉट है ना, तो वही चीज़ है। यानी कि एम की वैल्यू यहाँ पे सबसे पहले आएगा एम, ये होता है एम इंटू अल्फा। एम कितना है, एम है तुम्हारा टू और अल्फा कितना है तीस डिग्री। तो देखो ये कितना निकल गया थ्री इंटू टू, यानी कि सिक्सटी डिग्री का फेज स्प्रेड है। तो ये जो WINDING की गई है, तो ये जो single layer winding हमने अभी परफॉर्म की थी पीछे, single layer winding, इसका फेज स्प्रेड कितना था, तो इसका फेज स्प्रेड था सिक्सटी डिग्री का फेज स्प्रेड था। क्लियर, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, सिक्सटी डिग्री फेज स्प्रेड, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, फेज स्प्रेड का मतलब क्या हुआ, इसको, इसको भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, एक बार और बता चुका हूं मैं पहले, लेकिन फिर से कि ईच फेज यानी कि हर फेज, चाहे आर हो चाहे वाई हो, each phase spread, spread in sixty degree under one pole, यानी कि अंडर वन पोल, यानी कि एक पोल के अंडर, एक पर्टिकुलर पोल के अंडर हर फेज जो है वो साठ डिग्री में फैला हुआ है, ठीक है, एक पोल के अंडर। तो नॉर्थ पोल के अंडर रेड जो है वो सिक्सटी डिग्री में, देखो यहाँ पे देख सकते हो, इजीली कैलकुलेट कर सकते हो यहाँ से कि देखो अगर इस पर्टिकुलर बात की जाए तो यहाँ से यहाँ तक ये दो स्लॉट में फैला हुआ है रेड पोल, तो ये हो गया एम, और इसका अगर एंगल निकालोगे तो एक स्लॉट का जो एंगल है, यानी कि ये जो पर्टिकुलर डिस्टेंस है ये तीस डिग्री की, तो दो की डिस्टेंस कितनी हो गई सिक्सटी डिग्री। तो देखो रेड पोल कितने में, ये पर्टिकुलर एंगल कितना है सिक्सटी डिग्री, ये है सिक्सटी डिग्री, ये भी सिक्सटी डिग्री है, सिक्सटी डिग्री, और ये भी सिक्सटी डिग्री। तो देखो नॉर्थ पोल के अंदर एक फेज कितने एंगल में फैला हुआ है, कितने में फेज स्प्रेड है, साठ डिग्री में एक फेज स्प्रेड है, ठीक है। तो यही चीज मतलब होती है, यानी फेज स्प्रेड का मतलब बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर आपको हो गया होगा, अब तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए।